नमश्कार दोस्तों आप सब का स्वागत है मेरे यूटूब चैनल के ऊपर दोस्तों मारकेट के अंदर हम लोगों ने डिसकस किया था लास्ट वीडियो के अंदर यहां पर कुछ साफ साफ create message clear and clear message आपको आप पर दिया गया था कि simple है market के अंदर अगर market को मतलब यहां पर breakout successful हो नहीं कि लास्ट वीडियो अंदर क्या कहा गया था कि यहां पर जहां market close हुआ है actually man it is a resistance level जो कि यहां पर market बार-बार resistance face actually में कर रहा था तो market ने exactly वही close किया है जहां पर market exactly resistance है अब आप साफ साफ आपको यह कहा गया था कि यहां पर जो है option chain के ऊपर कुछ higher levels के ऊपर hedge positions create हो रखी है और जब भी hedge positions create हो रखी है वहां पर possibility यह होती है कि hedge positions पहले create होती है call writing बाद में की जाती है तो call writing तो actually मैं पहले हो ही नहीं रखी थी it was expected कि जो call writing है वो की जाएगी बट हुआ क्या कि starting की पांच मिनट के अंदर ही दोस्तों it was the earlier activity जो मैं आपको यह पर दिखाता भी हूं यह देख सकते हैं आप आज का intraday का chart तो यहां पर हुआ क्या कि यहां पर market जब open हुआ तो starting के पांच मिनट के अंदर ही जो call writer active अगर होना भी चाह रहे थे एक्चुली सुबा सुबा महा पर जब यह market यहां पर रुका तो actually मैं call writer active भी थे सोला सत्रह हजार पांसो के आसपास लेकिन actually मैं हुआ क्या इन लोगों ने अपनी call writing के conditions close कर दी और call writing के position जब close की तो वहां पर मैंने आपको अपने telegram channel के ऊपर भी साफ साफ लिखा हुआ था कि यहां पर 530 के ऊपर जो है actually resistance है तो यह resistance वही resistance था जो call writer ने maintain करके रखा हुआ था लेकिन दोस्तों exactly साथ में मैंने आपको यह भी बताया था कि यहां पर resistance के आसपास जो है हमको profit booking करना चाहिए एक बार को क्यों क्यों कि यहां पर call writer एक्टिव थे ठीक है और इतनी बड़ी candle के बाद भी market को इतनी देर तक hold रखना मतलब call writer एक्टिव थे लेकिन हुआ क्या exactly exactly 20-25 मिनट बाद यहां पर exactly call writer निकलने शुरू हो गए जिस जब ही मैंने फिर आपको जब यह लेवल ब्रेक हुआ तो यहां पर मैंने आपको message डाल दिया था आपको telegram channel पर मिल भी गया होगा कि data जो है data जो है वो बिल्कुल strong है मतलब resistance जो है वो यहां पर break हो रहा है data strong है और साथ में यहां पर मतलब market अब उपर जाएगी क्यों क्यों कि यहां पर और साथ माम को यह भी काता है कि आप trailing stop loss लगा के रखिए और trailing stop loss मतलब अपना जो upside move है पूरगा पूरा trail करते रही है अब आप लोग मैंने भी trail किया पूरगा पूरा upside move मैंने भी trail किया जो चीज आपको बताई गई कट कोई भी जो लो है वो previous low वो कटा ही नहीं और previous low जब नहीं कटा तो trailing करते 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 exactly जब आप last में आपने देखा होगा मैंने आपको message भी डला था कि मेरा trailing stop loss hit हो चुका है तेलिग्राम message के ऊपर तो यहाँ पर इस candle के ऊपर मेरा trailing stop loss hit हो चुका था और मैंने trailing stop loss लगाते लगाते इस level पर मैंने entry मारा और साथ में members का जो post दिया गया था वो भी यहीं दिया गया था कि यहाँ इसके ऊपर अगर system करता है तो you can buy ठीक है और इस level के आसपास 590 के आसपास members को target दिया गया था वो members ने achieve कर लिया है और वो कर लिया था हम लोगों नहीं achieve ठीक है और दूसरी चीज यहाँ पर मेरा trailing stop loss personal hit हो चुका था तो मेरी personal जो long positions मैंने यहाँ पर create की थी वो पूरा पूरा upside move मैंने आज capture कर लिया था सो यह चीज हमारे members को पहले ही बता था आप लोगों को भी यह चीज फ्री टेलिगाम चैनल के पर दी गई थी यह 530 is a resistance लेकिन data is strong है तो resistance break हो रहा है trailing stop loss लाके रखिए यह सारा indication आपको दिया गया था live market के अंदर and I hope अगर किसने यह चीज follow की होंगे तो यह पूरा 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 जो trail करके जो भी आपको यह पूरा पूरा trend था वो पूरा पूरा capture हुआ होगा तो उस्तों यहाँ पर देखिए exactly होता क्या है हमको पूरा process क through जो है समझना चाहिए market को अगर process के through समझेंगे तब ही हम market को सही तरीके से समझ पाएंगे यहाँ पर exactly अगर यह resistance है यहाँ पर जो market खड़ा है अगर हमने previous video के अंदर यह कहा है कि यह resistance है और यह resistance पर ही close किया है market ने जब तक इसको break नहीं करेगा अगर आज यह break करेगा त लेकिन previous video तक अगर यह candle अगर इसको छोड़ देंगे तो previous candle जो यहाँ पर बनी थी तो इसको resistance ही कहा जाएगा दोस्तों this will be called as a resistance only हम इसको यह नहीं बोल सकते कि यह trend line जो है break हो चुकी है price action के basis के उपर भी और जब तक resistance बरकरार होता है तो वहाँ पर कुछ ना कुछ call writers जो होते हैं वो active होते हैं ठीक है और 17,500 के आसपास call writer active थे अगर आप कल की option chain previously उटा के देखेंगे so यहाँ पर अब यहाँ पर कुछ लोग comment करें comment live market में भी कर रहे थे के भई आपकी long side की positions कैसे create हुई आप तो bearish थे जोस्तों अगर bearish और ना bearish होना that is a separate thing but आप अगर live market data को read out करना जानते हैं और अपनी positions को adjust करना जानते हैं और साथ में आप live market आपने जो previously discuss किया हुआ है कि हमारी जो trend line है और यह trend line आज की लहीं मैं दिखा रहा आपको आज बहुत दिन की दिखा रहा हूं और मैंने आपको यह दिखाते दिखाते इतने videos हो चुके हैं और जब हम जानते हैं कि this trend line is actually a resistance और जब यह resistance break हो चुका है आपको वहाँ पर level भी दिये जा रहे हैं 520 के आ पूरा यह जो move आज का है इसको capture नहीं कर पाएंगे simple it is a story so अब यहाँ पर आपको समझ में पूरा कपूरा correlation करके आ रहा होगा कि अगर यहाँ पर assistance break हो जाता है assistance break होने का मतलब है और साथ में मैं आपको confirmation भी दे रहा हूं कि data is good आपको trailing करने चाहिए पूरा upside move capture करने के ल so this is how you can tackle the market but पहले से है पहले देखे पहले से पहले आप यह चीज मतलब क्या कहते हैं view बना के केवल बैठ जाना कि यहाँ पर तो अगर यह resistance यह resistance break नहीं हो सकता so you cannot फिर आप फिर उसके बाद इस इतनी बड़ी candle का benefit नहीं उठा सकते so you have to be flexible in the market और market का यही नियम है अगर आप flexible नहीं हो so market will definitely punish you so it was total update जो हमने आज पूर दिन काम किया telegram channel के ओपर भी members को भी update समझ में आ गई होगी और मैंने जो आपको बताया कि मैंने wrongs कहां पर create किये वो भी आपको समझ में आपको पूरा पूरा clear हो रखा होगा दोस्तों अब यहाँ पर आगे की बात करते हैं तो market ने अब यह fresh breakout दे दिया है बट एक important चीज है कि volumes जो है वो अभी भी missing है market के अंदर यह चीज की update भी मैंने आपको टेलेग्राम चैनल के ओपर दी थी तो volumes अगर missing है तो यानि की FIIs जो volumes को लेकर आते है market के अंदर वो अभी भी active नहीं है उनका data भी यही बता रहा है उनकी जो buying की जो volume है वो आपको NAC पर मिल जाएगा that is only around 800 करोड के आसपास यह उनकी के वल बाइंग है but it is actually a buying but it is a little buying मतलब थोड़ी buying है so it means यह clearly mention कर रहा है volume भी नहीं है buying भी जो है बहुत कम है so it is totally मतलब यहाँ पर 21 से FIIs छोटी पर है और यह पूरा-पूरा मैंने आपको live market में बता जा था कि FIIs एक्टिव नहीं है data भी यह वेरिफाई कर रहा है कि अभी भी FIIs एक्टिव नहीं है it means य FIIs एक्टिव नहीं है FIIs absent है जिसकी वरे से volume नहीं है इसका मतलब simple यह है यह आपका 70% से लेके 80% FIIs यहाँ पर market के अंदर अभी भी छुट्टियां मना रही है अब when they will active I don't know मतलब यह तो वही बताएंगे कब वह active होंगे लेकिन यह पूरा 21 से लेके अभी तब का जितन वह correlate कर पा रहे होंगे ठीक है तो यहाँ पर अगर मैं candlestick के बात करूँ तो candlestick is totally and totally bullish अब मैं volume के बात करूंगा ही नहीं क्योंकि यहाँ पर volume जो है FIIs लेके आएंगे FIIs अभी फिलाल absent है तो दोस्तों यहाँ पर volume के बिना ही market ऊपर चलती जा रही है and it is यह जो पूरी journey के basis के ऊपर और जो हमारे mutual funds है उसके basis के ऊपर चल रही है यहाँ पर FIIs जो है ही नहीं तो यहाँ पर एक तरफा market को भगाया जा रहा है जब बढ़दस्ती बिना volume के और बिना volume के जब market भागता है so उसके बाद मुझे बताने की ज़िवत नहीं है कि वह क्यों भागता है आ FIIs जब active होंगे जब पीजब देखेंगे ठीक है तो जब भी market बिना volume के भागा है उसके बाद market के अंदर क्या हुआ है you can do the back testing and you will get मैंने इसको previous videos में discussion किया हुआ है ठीक है तो आप जाके check कीजेगा तो इतने low volume के हैब market को भगाना it means buying is happening only just by the Indian institutions and mutual funds only ठीक है so now मिना volume के market उपर जा रहा है bullish candle है candle की बात करेंगे कि वह bullish candle है और अब अगला assistance जो market के अंदर मिलेगा वो exactly मिलेगा कहां पे आपको candle यहां पे मिलेगा यहां पे sorry अब जो अगला assistance मिलेगा market के अंदर वो यहां पे मिलेगा इस candle के low पे इस candle के low पे ठीक है so it is around actually में 800 ठीक है 800 800 will be your next resistance level for nifty ठीक है so 800 will be your next resistance level और उससे पहले अगर मैं data points की option chain देखू तो option chain के basis के ऊपर भी check कर लेते हैं कि क्या यहां पर रहेगा क्या नहीं रहेगा resistance तो resistance is now immediate resistance जो है वो 700 के ऊपर है देख रहा है बट यह तो market का अभी जहां पर market खड़ा है उसके हिसाब से ही है तो यहां पर कुछ activities दिख रही है already यह fresh पूडिशन से तो 700 विल बी दा immediate resistance इस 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 फरस्ट रसिस्टेंस जो की break हो सकता है नहीं होगा होगा वो market में पता लग जाएगा तो 700 जो है market का एक immediate resistance है और लास्ट रसिस्टेंस फॉर इस फॉर इस वीक इस 60,000 मलाब यह जो 17,800 यहां पर यह ultimate resistance मिलेगा ही मिलेगा तो यानि कि कल के लिए जो रसिस्टेंस है वो 700 से लेके 800 के आसपास है दोस्तों यह रसिस्टेंस हो गया जो कि आपको चार्ट के उपर और option चेंगे उपर दोनों में समलके दिख रहा है और जब support की बात करें तो अब जो support पहले 300 के आसपास sorry जो पहले 500 के आसपास जो resistance था ठीक है वो अब यहां पर आपको दिखेगा इस week के अंदर वो support बनता हुआ तो 500 is now for this week only it is going to be a support यह जो है अब support बन रहा है तो it is totally now support and resistance are shifting and it is just happening because big players are not active and एक तरफा market को भगाया जा रहा है just because के यहां पर market के अंदर volumes नहीं है और काम कोन कर रहा है हमारे retail traders कर रहे हैं and साथ में DIs कर रहे हैं जिनका behavior केवल और केवल buying करना होता है and they are doing the buying in the absence of FIIs ठीक है so now focus on the levels so levels now the next level is 799 but before this 799 before this 700 is also a little bit resistance जो कि हमको यहां पर खयाल रखना चाहिए दोस्तो bank nifty bank nifty जो है वो members के साथ और आप लोगों के साथ भी पूरा पूरा discussion बहुत दिनों से करता आ रहा हूं मैं ठीक है bank nifty के अंदर मैंने आपको साफ साफ एक ही level दे रखा था बहुत दिन से रखा था और regularly discussion कर रखा था वो level वो level था यह level 35,525 के आस पास ठीक है तो इस level has been broken today also जब यह level break हो चुका है तो it means market उपर जाए गई जाएगा यह मैं बहुत दिनों से discussion करता रहा हूं और यह चीज आपको यहाँ पर दिखी भी कि market उपर गया इसका साथ में कल की members only video के अंदर जो भी members ने देखा होगा benefit के अंदर special focus किया गया था महाँ पर आपको साफ साफ बताया गया था कि 35,800 के ऊपर जो है अराम से market जो है एक अच्छी moment दिखा सकता है मार्केट के अंदर 35,500 तक के टागेट आपको अराम से मिल जाएंगे जैसा ही यह level break होगा हम लोगों ने इसका फाइदा भी उठाया लाइव market के अंदर आपको members का post भी free telegram channel के पर मिल गया होगा जैसा ही 800 के ऊपर market गया तो 36,200 के आसपास हमने profit किया और तक्रीबन 400 से 500 पाइंट की रैली एक करफा हमने benefit उठाया तो दोस्तों अगर आप regularly वीडियो देखेंगे regularly आप अपने है डाडा कैसा है कैसा नहीं है तो यू कैन यूज़ डाट ऑल्सो ठीक है टलिजाम चाहिए का जो लिंक है वो description में आपको मिल जाएगा अब bank nifty के लिए जो important and most important जो लेवल जो बचा है वो अब यह जो तीन यही इसके लिए अल्टिमेट टागेट है जो की है 37,000 37,090 के आसपास ठीक है इस विल बी टागेट and इससे पहले आपको जो थोड़ा सा resistance मिलेगा वो यहां मिलेगा 36,600 के आसपास जो थोड़ा सा minimum resistance होगा 36,600 के आसपास एक मेनी resistance है और उसके वास ultimate resistance हो रहेगा इस विक के लिए 37,000 के आसपास ही रहेगा Now I have given you the levels मैं आपको बता भी चुका हूँ कि market एक तरफा क्यों भाग रही है reason I have given you all ठीक है और अगर बड़े players FIIs जो market को drive करते हैं if they are absent from the market so market को easily कहीं भी भगा सकते है local players और वही market में किया जा रहा है ठीक है दूसरी चीज आपको अगर levels समझ में आते हैं और levels को play करना आप जानते हो तो you can easily play your levels also ठीक है तीसरी चीज आपको live market में यह भी confirmation मिलता रहता है कि market के अंदर जो है वो data किस तरीके का है intraday data किस तरीके का daily basis को पर मैं आपको update करता हूं तो you can also take the benefit from there also so you will get help from everywhere but आपको चीज यूज करनी आनी चाहिए ठीक है उम्मिद करता हूं आपको levels no down करने आ गए होंगे और कर भी लिये होंगे आप लोगोंने और अभी क्या important many resistance है और important resistance क्या है वो भी आपको समझ में आ गया होगा या फिर कभी भी reverse करने की situation में market live market में आपको databases के उपर होगा definitely I will inform you on my telegram channel and description में link जो है मिल जाएगा आपको telegram का और मिलते हैं कल आपने telegram channel के उपर ही अभी इतना ही इस video के अंदर thank you thank you so much for watching this video thank you